Hello everyone, ITI Bharat Skills YouTube channel दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज हमारी जो क्लास होने वाली है वो ITI electrician second year वालों की क्लास है और जितने भी दोस्तों आपको ये क्वेश्चंस करवा रहा हूँ पूरे के पूरे निमी बेस्ड क्वेश्चन है, जो कि आपके सीबीटी एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आएंगे। एक भी क्वेश्चन आपका क्या होगा, बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर आप प्रॉपर वे से अगर हमारी क्लासेस अगर देख रहे हैं, अपने अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो उन्हें प्लेलिस्ट में जाएँ, ITI 2nd year playlist के नाम से बनी हुई है इलेक्ट्रीशियन की, तो आप वहाँ जाकर उन क्लासों को अच्छे से देख लें, आपकी एग्ज़ाम 100% क्लियर हो जाएगी अगर आप इन वीडियो को अच्छे से देख लेते हैं। ठीक है। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, पहले तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। ठीक है, तो क्वेश्चन को दोस्तों स्टार्ट करते हैं और उसका जो पीडीएफ आप हमारा टेलीग्राम का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाकर उसे प्राप्त कर सकते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं आज जो हमारा एक नया टॉपिक स्टार्ट हो चुका है जिसका नाम है सिंगल फेस मोटर। ठीक है, तो इसके क्वेश्चन हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि जो हमारा जो एकल चरण प्रेरण मोटर का कार्य सिद्धांत बताना है क्या है। ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपकी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं पहले तो वो सबसे कमेंट करें और शेयर कर दें जल्दी से वीडियो को। तो इसका राइट आंसर बताएं सभी साथी कौन सा होना चाहिए चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट आंसर यानी इसमें आएगा लेंज का नियम, इसका राइट आंसर होगा। यानी कि जो हमारा जो सिंगल फेस जो इंडक्शन मोटर होता है वो किस पर सिद्धांत पर काम करता है, लेंज लॉ पर काम करता है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप समझ चुके होंगे इसका राइट आंसर और इसको अच्छे से याद कर लेना क्योंकि आपकी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर ये रहा क्वेश्चन। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया कि जो सिंगल फेस मोटर का क्या नाम, जैसे कि आप यहाँ एक मोटर दिया गया, इस मोटर का आपको नाम बताना है किस प्रकार का मोटर है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शंस दिए गए। ऑप्शन हमारा फर्स्ट दिया गया है स्थायी संधारित्र मोटर है, ऑप्शन बी हमारा दिया गया induction starter capacitor run motor है, ऑप्शन सी हमारा capacitor starter capacitor run motor है, ऑप्शन डी हमारा दिया capacitor starter induction run motor होगा। तो इसमें से देख सकते हैं, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। और दोस्तों जितने भी क्लास हैं ये आप प्रैक्टिस बेसिस पे अच्छे से ज़रूर लगाते जाएं, आपके एग्जाम एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा अगर आपने जितनी क्लासें मैं आपको करवा रहा हूँ इन्हें अच्छे से देख लीजिए। ठीक है, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट आंसर होगा। नहीं, यह हमारा चित्र में जो दिख रहा है मोटर, ये हमारा क्या है, एक परमानेंट कैपेसिटर मोटर है, क्या है, एक स्थायी संधारित्र मोटर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो स्प्लिट चरण मोटर का जो कार्य सिद्धांत क्या है, तो आप बताएं इसमें से इसका कार्य सिद्धांत बनाना है। जो स्प्लिट जो फेस मोटर जो होता है इसका कार्य सिद्धांत दिया गया है। ऑप्शन फर्स्ट दिया गया हमारा लेंज का नियम होना चाहिए, ऑप्शन बी है जूल का नियम, ऑप्शन सी हमारा फैराडे के विद्युत अपघटन का नियम होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा दिया गया फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम। तो जल्दी बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शंस में से। तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपकी एग्जाम के लिए, इसका राइट आंसर जल्दी से बताएंगे सभी साथी। तो जो भी साथी इसका हमारा राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर इसका भी ए इज करेक्ट आंसर होगा, यानी ये भी क्या करता है, लेंज का नियम पर काम करता है। कौन, स्प्लिट चरण मोटर जो है, ठीक है, इसका right answer option number A होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारा अगला दिया गया, इसमें पूछा गया दोस्तों एकल चरण मोटर किस प्रकार का निर्देशित है। जहां पर दिया गया एक एकल चरण मानी सिंगल फेस मोटर दिया गया है जो कि इंसुलेटेड है। तो आपको बताना इसमें राइट आंसर कौन सा होना है। चार ऑप्शन से दिए, यूनिवर्सल मोटर होना चाहिए या आपका परमानेंट कैपेसिटर मोटर होना चाहिए, ऑप्शन सी ये दिया गया हमारा capacitor star induction run motor होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा capacitor star capacitor run motor होना चाहिए। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number D is correct answer होगा, यानी कि हमारा क्या होगा, जो सामने चित्र में जो हमारा मोटर दिख रहा है इसको बोलते हैं capacitor start capacitor run motor, इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया कि एसी सिंगल फेस मोटर किस प्रकार को कम्यूटेटर मोटर प्रकार के तहत वर्गीकृत किया जाता है। तो किस प्रकार वर्गीकृत करेंगे ये बताना है। तो ऑप्शन हमारा फर्स्ट दिया गया स्टेपर मोटर होना चाहिए, ऑप्शन बी हमारा प्रतिकर्षण मोटर होना चाहिए, ऑप्शन सी हमारा आच्छादित पोल मोटर होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा दिया गया स्थायी संधारित्र मोटर होना चाहिए। बताएं इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी। तो जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। जल्दी से कमेंट करें सभी। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर कर रहे हैं स्टेपर एंड जो हमारा होगा ऑप्शन नंबर इसका बी इज करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, बी इज राइट आंसर होगा, यानी कि ये होगा हमारा प्रतिकर्षण मोटर, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पर दिया है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन पूछा गया जो सिंगल फेस जो इंडक्शन मोटर शुरू करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एक एग्जाम के लिए, तो इसका आप राइट आंसर कमेंट करके बताएंगे। जल्दी से पढ़ें चार ऑप्शन और बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। सभी साथी जल्दी से बताएंगे और वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने स्टडी ग्रुप में, और चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारा कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा फेज विभाजन की विधि, इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलता है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों आपको दिया गया है एसी सिंगल फेज मोटर का क्या बताना, आपको यहाँ पर दिया गया प्रकार बताना है। तो यहाँ पर एक चित्र भी दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पर एक डायग्राम दिया गया है, इसका आपको प्रकार का नाम बताना है, तो किस प्रकार का है मोटर। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन है, जल्दी बताएं इसका राइट आंसर, अच्छे से पढ़िए और बताइए राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका हमारा राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर डी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि हमारा होगा यहाँ पर capacitor starter induction run motors का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया है, क्वेश्चन को अच्छे से एक बार ध्यानपूर्वक देखिएगा। क्वेश्चन में पूछा गया है कि सार्वभौमिक जो मोटर के अपकेंद्रीय स्विच गति नियंत्रण विधि में संधारित्र का उद्देश्य क्या है। तो यहाँ दिया गया एक संधारित्र का उसका उद्योग मतलब उसका उद्देश्य बताना क्या होगा। तो ऑप्शन से दिए गए, ऑप्शन फर्स्ट है निरंतर गति बनाए रखता है, ऑप्शन बी हमारा पावर फैक्टर में सुधार करेगा, ऑप्शन सी है ओवरलोडिंग से बचाएगा, ऑप्शन डी हमारा है संपर्कों पर स्पार्क कम करेगा। तो बताएं इसमें कौन सा राइट आंसर हो सकता है, और ये आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो जल्दी से कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number D इस करेक्ट आंसर होगा, यानी कि जो हमारा ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया है इसका जो संपर्कों पर क्या होता है स्पार्कों को कम करता है। कौन करता है? सार्वभौमिक जो मोटर के अपकेंद्रित स्विच गति नियंत्रण विधि में जो संधारित्र का मेन उद्देश्य यही होता है कि स्पार्कों पर क्या करता है, स्पार्किंग को कम करता है, संपर्कों के जो स्पार्किंग रहती है उसको कम करने के लिए करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन में देख सकते हैं। तो क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है, देख सकते हैं यहाँ पर, तो क्वेश्चन में दिया गया है कि जो समर सिवल जो पंपों को रिवाइंड करने के लिए किस प्रकार के वाइंडिंग तार का उपयोग किया जाता है। ये आपकी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जितने भी मैं आपको ये बताता जाता हूँ इनको अच्छे से एक बार याद कर लीजिएगा, देखना हंड्रेड परसेंट आपका ये क्वेश्चन इस तरीके मिलेंगे देखने के लिए एग्जाम में। तो ऑप्शन से दिए गए हैं कि जो पीवीसी कवर तांबे के तार होना चाहिए, ऑप्शन बी हमारा सुपर एनामिल्ड जो कॉपर वायर होना चाहिए, ऑप्शन सी हमारा दिया सिंगल जो कॉटन कवर कॉपर वायर होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा है डबल कापस सॉरी सॉरी डबल कपास कवर तांबे के तार होना चाहिए। तो बताएं इसका कौन सा राइट आंसर होगा।
तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करके आएंगे ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट आंसर होगा। यानी कि यहाँ पर जो होगा पीवीसी कवर तांबे के तार यूज़ किए जाते हैं। जैसे वो समरसिबल जो पंप रहता है वो क्या पानी के अंदर जाता है, इसलिए उसमें क्या होता है पीवीसी कवर तांबे के जो तार का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो option number A is correct answer है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आप इसको याद रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा नया क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें देखिए आप क्या कह रहा है कि किस प्रकार के एसी सिंगल फेस मोटर में कम स्टार्टिंग टॉर्क होता है, मतलब स्टार्ट जो स्टार्टिंग जो टॉर्क होता है किस मोटर में कम होता है ये बताना सिंगल फेस में। ऑप्शन स्क्रीन पर दिए गए। फर्स्ट हमारा दिया गया induction starter induction run motor, option B हमारा capacitor starter induction run motor होना चाहिए, ऑप्शन सी है capacitor starter capacitor run motor होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा प्रतिरोध स्टार्टर इंडक्शन रन मोटर होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं हमारा जल्दी से कमेंट करें। तो इसका जो राइट आंसर हमारा होगा option number D is correct answer होगा, यानी कि जो होगा resistance starter induction run motors का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया कि जो सिंगल जो मोटर होती है सिंगल फेस वाली एकल चरण मोटर्स में अपकेंद्रीय स्विच का जो कार्य क्या है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपकी एग्जाम के लिए, तो आप इसे अच्छे से याद रखना। तो ऑप्शन हमारा फर्स्ट दिया है निरंतर गति बनाए रखा, ऑप्शन बी आरंभिक वाइंडिंग को विसंयोजित करना, ऑप्शन सी है रनिंग वाइंडिंग को विसंयोजित करना, ऑप्शन डी हमारा दिया गया मोट ऑप्शन डी हमारा दिया मोटर को ओवरलोडिंग से बचाएं। तो इसमें से बताना आपको राइट आंसर चार ऑप्शन है और सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए चार ऑप्शन में से, और ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर हमारा कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट आंसर होगा जो भी कर रहा होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा आपका आरंभिक वाइंडिंग को विसंयोजित करना जो होता है एकल चरण मोटर में अपकेंद्रीय स्विच का कार्य होता है। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा option number B is correct answer होगा। अगले क्वेश्चन चलते हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहले तो ये मैं आपको बता देता हूँ कि सार्वभौमिक मोटर का अनुप्रयोग कौन सा है। ये मान के चलिए आपकी एग्जाम में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में सीधा देखने के लिए मिलेगा, इसके लिए नो टेंशन, इसे अच्छे से याद कर लेना, ये हर बार एग्जाम आता है। तो ऑप्शन ए दिया गया कि जेट पंप होगा, ऑप्शन बी है भोजन मिक्सचर होगा, ऑप्शन सी हमारा है टेलीप्रिंटर होगा, ऑप्शन डी हमारा कंप्रेसर होगा। तो बताएं इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, यानी कि जो यूनिवर्सल मोटर होता है इसका अनुप्रयोग कहाँ किया जाता है और ये कई बार हर कंपटीशन में भी पूछा जाता है। तो जल्दी बताएं इसका राइट आंसर।
तो जो भी साथ इसका राइट आंसर हमारे कर रहे हैं option number B is correct answer होगा, यानी फूड मिक्सर में इसका राइट आंसर होगा। फूड मिक्सर में हम क्या करते हैं, यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसका आप ढंग से अच्छे से याद कर लेना। अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन को देख सकते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है जो वाउंड रोटर के साथ कौन सी एकल कला मोटर फिट है। कहने का मतलब which single phase motor is fixed with wound rotor, मतलब वाउंड रोटर में किस तरह की मोटर फिट है वो बताना। ऑप्शन हमारा फर्स्ट दिया गया कि जो प्रतिकर्षण मोटर होना चाहिए, ऑप्शन बी हमारा आच्छादित पोल मोटर होना चाहिए, ऑप्शन सी है स्थायी संधारित मोटर होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा गया संधारित प्रारंभ संधारित रन मोटर्स होना चाहिए। तो इसमें से कौन सा राइट होगा तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर होगा, यानी कि यहाँ आएगा आपका प्रतिकर्षण मोटर इसका राइट आंसर होगा। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। क्वेश्चन दोस्तों हमारा दिया गया, क्वेश्चन को देख सकते हैं। क्वेश्चन है कि प्रतिरोध के संबंध में एकल चरण इंडक्शन मोटर के रनिंग वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग के बीच क्या संबंध है, उस संबंध को बताना है क्या संबंध होता है। ऑप्शन फर्स्ट हमारा है दोनों प्रतिरोध बराबर होंगे, ऑप्शन बी हमारा है रनिंग वाइंडिंग कम और वाइंडिंग अधिक होगी, ऑप्शन सी हमारा दिया गया है रनिंग वाइंडिंग अधिक और स्टार्टिंग वाइंडिंग कम होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा रनिंग वाइंडिंग कम लेकिन स्टार्टिंग वाइंडिंग अनंत होना चाहिए। तो इसमें से कौन सा राइट होगा, और ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं इसका राइट आंसर जल्दी से। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा आपका जो रनिंग वाइंडिंग कम होना चाहिए और वाइंडिंग अधिक होना चाहिए। मतलब कहने का मतलब यहाँ पर पूरा सही से इंग्लिश में बता देता हूँ, जो रनिंग वाइंडिंग इज़ लेस मतलब रनिंग वाइंडिंग कम होना चाहिए और स्टार्टिंग वाइंडिंग इज़ मोर मतलब जो स्टार्टिंग वाइंडिंग होना चाहिए वो अधिक होना चाहिए, ठीक है। इसको समझ जाना, ऑप्शन बी इस प्रकार का रहा है। अगला क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन में पूछा गया, क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। आच्छादित पोल मोटर में जो एक्स के रूप में चिन्हित कार्य बताना, जैसे यहाँ आच्छादित ये यहाँ पर एक्स रूप में रूप में चिन्हित जो भाग है उसका नाम बताना। ऑप्शन हमारा फर्स्ट दिया गया कि दक्षता बढ़ाएं, ऑप्शन बी है निरंतर गति बनाए रखें, ऑप्शन सी हमारा रोटर घुमाव शुरू करें, ऑप्शन डी है चुंबकीय क्षेत्र को मजबूत करें। तो इसका जो कार्य बताना जैसे कि यहाँ दिया गया है जो एक्स से इंगित किया गया, तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं हमारा option number C is correct answer होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा आपका रोटर घुमाव शुरू करें, ठीक है, option C is correct answer होगा।
अगला दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन में पूछा गया कि capacitor starter induction run motor के जो रोटेशन की दिशा कैसे उलट जाती है। तो ये आपकी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, तो कैसे उलट जाती है ये आपको बताना। जैसे कि आपके स्क्रीन पर चार ऑप्शन दिए गए, तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएं। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is correct answer होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा आपका मुख्य वाइंडिंग टर्मिनलों को आपस में बदल कर क्या कर सकते हैं हम, capacitor start induction run motor के रोटेशन की दिशा को बदल सकते हैं। किस प्रकार, उसके मुख्य वाइंडिंग के टर्मिनलों को आपस में बदलने से, ठीक है, इसको आप याद रखना। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन में वो देख सकते हैं, अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस एकल कला की मोटर में टैप फील्ड स्पीड कंट्रोल विधि कार्यरत है। तो कौन सी मोटर में है, क्या पूछा गया, टैप फील्ड स्पीड कंट्रोल विधि कार्यरत है। तो, तो कौन सी मोटर ऐसी, ऑप्शन फर्स्ट है यूनिवर्सल मोटर होना चाहिए, ऑप्शन बी हमारा दिया है आच्छादित मोटर पोल मोटर होना चाहिए, ऑप्शन सी है capacitor starter induction run motor होना चाहिए, ऑप्शन डी हमारा capacitor starter capacitor run motor होना चाहिए। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए, और ये आपकी एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा गया, तो आपका I am P कर लेना। तो आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका हमारा राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर आएगा मतलब यूनिवर्सल जो मोटर होता है इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं, क्वेश्चन हमारा अगला है। क्वेश्चन में पूछा गया कि जो खाद मिक्सचर में किस प्रकार की एकल चरण प्रेरण मोटर का उपयोग किया जाता है। तो कौन सी मोटर है, और ये तो सभी को याद होना चाहिए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो ये इंपॉर्टेंट भी है और सभी कमेंट करें जल्दी से। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is correct answer होगा, यूनिवर्सल मोटर जो करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर दिया, क्वेश्चन में पूछा गया कि एकल चरण प्रेरण मोटर के स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग के बीच कोणीय विस्थापन क्या होना चाहिए। तो देख सकते हैं आप चार ऑप्शंस हैं, आप बताएं इसका राइट आंसर, और सभी को याद होना चाहिए, ये भी आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। तो बताएं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is correct answer होना चाहिए, यानी सिंगल फेज जो मोटर होती है उसका जो स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग बीच जो विस्थापन होता है वो कितना डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है। इसको आप याद रखना आपके एग्जाम के लिए।
अगला हमारा क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन पूछा जो ध्वनि रिकॉर्डिंग उपकरणों के लिए हिस्टेरेसिस मोटर उपयुक्त क्यों है? तो उस मोटर का जो नाम दिया गया है हिस्टोरेसिस मोटर है, जो कि ध्वनि रिकॉर्डिंग के लिए ही क्यों उपयोग है, बाकी और मोटर क्यों नहीं है? तो ऑप्शन से देंगे, ऑप्शन ए हमारा आकार में छोटा होता है, ऑप्शन बी है उच्च दक्षता के कारण, ऑप्शन सी है शांत प्रचलन के कारण, ऑप्शन डी हमारा कम त्रुटि प्रचलन के कारण। तो कमेंट करके जल्दी से बताएँ इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका हमारा राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी कि शांत प्रचलन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा घरेलू पंपों के लिए कौन सी मोटर पसंद की जाती है, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो देख सकते हैं आपके सामने चार ऑप्शंस दिए गए, तो कमेंट करके बताएँ जल्दी से राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जो भी साथी हमारा राइट आंसर कर रहे हैं यानी संधारित्र प्रारंभ मोटर यानी कैपेसिटर स्टार मोटर्स का राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों पूछा है, क्वेश्चन पूछा किस प्रकार की मोटर में अपेक्षाकृत कम टॉर्क होता है? तो वो कौन सी मोटर है जिसमें क्या होता है, टॉर्क कम होता है? Option A universal motor, option B हमारा है capacitor start capacitor run motor, option C हमारा दिया है capacitor start induction run motors का, ऑप्शन डी हमारा है प्रतिरोध शुरू इंडक्शन रन मोटर। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा प्रतिरोध शुरू इंडक्शन रन मोटर्स का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया, क्वेश्चन पूछा स्प्लिट कला मोटर में अपकेंद्री स्विच का क्या कार्य है? तो ये भी आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आप बताएं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए चार ऑप्शन में से। ऑप्शन फर्स्ट है अति धारा से बचाता है, ऑप्शन बी है निरंतर गति से बनाए रखता है, ऑप्शन सी हमारा मोटर को ओवरलोडिंग से बचाएं, ऑप्शन डी हमारा है कि आपूर्ति शुरुआती बाइंडिंग बनाएं और तोड़ें। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से? तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथी हमारा आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर डी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पर होगा आपूर्ति से शुरुआती वाइंडिंग बनाएं और तोड़ें, इसका राइट आंसर होगा।
अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि एक आच्छादित पोल्स पंखा मोटर में स्टार्टिंग टॉर्क का उत्पादन कैसे करें। तो ऑप्शन से दिए गए, फर्स्ट हमारा ध्रुव पर छल्ले का उपयोग करना है, ऑप्शन सी सॉरी दोस्तों ऑप्शन बी है घुमावदार सर्किट पर संधारित्र का उपयोग करना, ऑप्शन सी है हमारा स्विच द्वारा केज रोटर वाइंडिंग को बदलना, ऑप्शन डी है स्विच द्वारा फील्ड कॉइल वाइंडिंग को इंटरचेंज करना। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी हमारा इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is correct answer हो, यानी ध्रुव पर छल्ले का उपयोग करना। तो दोस्तों आज के लिए हमारी यहीं तक क्लास, मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। तो प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखा करें, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस करवा रहे हैं वेरी इंपॉर्टेंट है, जो कि नीमी पैटर्न से एक भी बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।